सब्सक्राइब करने वाला हूँ प्रोजेक्ट का नाम है बासुतिव स्काय हाई चौदा माले का टावर है यह फर्स्ट फ्लोर और ग्राउंड फ्लाइट दिया हुआ है नीचे काफे बढ़िया ओपन स्पेस कवर्ड पार्किंग और ओपन पार्किंग क्लब हाउस जिमनासिय गार्डेन क्रिस्पले एरिया यह सब कुछ दिया हुआ है अभी मुझे दुक्राण हूं यह टू बीज़के की प्रॉपर्टी है और प्राइजिंग मैं आपको थोड़े मैं बताता हूं साइज भी बताता हूं साथ सो स्क्वार फूट के आसपास इसका कार्पेट एरिया ह है और 93 लाग इसका नेगोशेबल प्राइज है तो आएए पहले फ्लैट देखते हैं लोकेशन इसका बता दूँ बासुदेव स्काई हाई प्रोजेक्ट का नाम है और कनक्या में इसका एरिया है कनक्या बेवरली पार्क मेरा रोड इस्ट में सिनेमेक्स के पास ओसी आ चुका है बीम सी वोटर आ चुका है इसमें गैस पाइप लाइन आ चुका है सी सी कंप्लीटेड है तो बिल्कुल टाइटल क्लियर प्रोपटी है जिसकी मैं बात करने जा रहा हूं हूं अभी अभी आये देखते हैं इसका टू बेसके का फ्लैट किस टाइप का है आघे को आब देखें तो इज़र आपको यह डाइनिंग ऐरिया है इस तरफ डाइनिंग है और इस तरफ इसका लिविंक एरिया है और यह हाइट बगरत आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया मेंटेन किया हुआ है और विल्डर ने ही फॉल सेलिंग कुछ बना के दिया है तो और डाइनिंग के सामने ही इसका किचन दिया हुआ है आईए मैं दिखाता हूँ कि इसका पैसेज यानि बैलकनी कैसा है इनको मत लेना वहां से दिखाऊ यह इसका मैं विंडो के साइड से आपको दिखा रहा हूं यह पूरा लिविंग डाइनिंग इरिया लिविंग इरिया पकड़ लें यह टीवी यूनिट है और अभी यह प्रॉपर्टी रेंट पे दिया हुआ है तो रेंट के हिसाब से इनको मैनेज किया हुआ है लेकिन अभी इसमें और खुद नहीं रहते हैं किचन का विंडो खूल और यहां पर डाइनिंग के हिसाब से बैड डाइनिंग के जग़े पर इन्होंने बैड रखा है यहां पर डाइनिंग का छे साथ आठ टेवल का डाइनिंग टेवल रख सकते हैं और यहां पर वास्तु को बहुत अच्छा ध्यान में रखा हुआ है क्योंकि जब आप एंट्री है इसका प्रॉपर इस्ट वेस्ट है और डाइनिंग के जस्ट सामने आपको किचन मिल रहा है किचन में किचन में आगया जो यह एल टाइप का फ्लैट्फॉर्म दिया हुआ है अपर केविनेट्स बिल्डर ने दिया था इन्होंने अपने हिसाब से जो मैनेज किया है थोड़ा क्लीनिंग वगरह करेंगे तो अच्छा इसका लुक आ जाएगा और बाहर तीन से चार फूट का इसक पर आप वाशिंग मशिन रख सकते हैं और बाहर का व्यू एक बार देखें तो ओपन व्यू आपको मिल रहा है जिस तरह आपको हॉल से यानि लिविंग डाइनिंग से जो व्यू था ऊपर के और दिखाओ सामने कोई ब्लॉकेज नहीं है और प्राइज में तो क्या बहुत रहा हूं तक कि आप लेने के बाद थोड़ा इसको इंटिरियर तो करने के बाद खुब्सूरत बना सकते हैं आप यह इसका पूरा पैसेज है मैं आपको पहला कॉमन बेडरूम दिखाता हूँ यहां से जब आप एंट्री करेंगे तो इस तरफ एक छोटा बैड रखा हुआ है इस तरफ भी कपड है और सामने साइड भी कपड है कि दो तिन तिन कपड रखने के बज़े से थोड़ा सा छोटा लग रहा है यह बेडरूम बट आप देखें तो बेडरूम की साइज और एक बार विंडो के साइड से आप देखने तो यहां पर एक कबड रखा हुआ है यह तो अगर यह कबड नहीं रहे सिर्फ इस तरफ का कबड रहेगा तो एक अच्छा खासा बेडरूम में आपको इस पेस मिल जाता है इसके बाद आजाओ आगे आजाओ इसके सामने ही जट्क को को कॉमन वाश्रूम मिल रहाया इसके पेस सामेको का माइस्टर बेडरूम दिखाता हूं तो यहां से मास्टर बेडरूम सेट हो रहा है और Master bedroom entry करते ही आपको लेफ्टान साइड पे इसका वाश रूम दिया हुआ है अंदर से पूरा कवर करो मां अभी देखते हैं इसका Master bedroom का स्पेस किस तरह से दिया हुआ है यह इस तरह आपको कवर्ड का स्पेस दिया हुआ है जो दो से धाइए फुट का गेफ्ट है प्लस साथ फुट के आसपस इसका स्पेस है तो वाड्रोब के लिए पूरा स्पेस कवर्ड किया है और उसके बाद देखें तो इन्होंने अपने हिसाब से म्यूजीक और स्टडी क के हिसाब से रखा है बट यहां पर अगर आप साथ भाई साथ का च्छे भाई छे का बैड भी डालते हैं उसके बावजूद भी एक अच्छा खासा स्पेस आपको यूज करने को मिले सीलिंग की हाइड बगर तो आप देखी सकते हैं कि कितने क्या दिया हुआ है और इसमें बच्चों के लिए किड्स प्ले एरिया सिंद्र से डिजन एरिया गार्डेन बगेर सब कुछ दिया हुआ है अब मैं विंडो के साइड से आपको दिखाता हूं यह आप देख सकते हैं धाई पूट का डेफ्थ प्लस साथ फूट का इसका वीड लेंथ है तो इतना बड़ा गारा से आपको दिखा रहा हूं इक पर पैसेज आप देख लें कैसा है अगया यह इसका पूरा पैसेज अरिया है आप लोग चले जाएए और यह दो हाइए स्पीड लिफ्ट दिया हुआ है एक इस तरफ और एक इस तरफ दोनों लिफ्ट का है इस राज हूं यह इसका एक staircase है तो इसके अलाबा दूसरा staircase मैं आपको दिखाता हूँ आजाओ और यह इस तरब देखें तो आपको यह दूसरा staircase मिलता है दो staircase, दो high speed lift, CC, OC, BMC water यह सारा कुछ document इसका बिलकुल clear है 700 square foot के आसपास इसका carpet area है और price तो मैं अल्रड़ी बता चुका हूँ 93 लाकस की price है 14 माले का tower है और बिलकुल connectivity में देखें तो यहां से कनकिया road और रामदेपाक road दोनों रोड आपको connect करता है एक 30 second 40 second का रास्ता है जहां से आपको रिक्षा stand, bus stop, रिक्षा वगरे, vegetable market वगरे, सब कुछ connect कर जाते हैं आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यह वासुदिर स्काय हाई का entrance है में नीचे कुछ commercial बना हुआ है ground floor और first floor इसका देख सकते हैं commercial units है और सामने यह building का elevation है और यह रामदेव पार्क और रोड और कनकिया रोड को दोनों को merge करने वाला बीच का बाइपास रोड है दोनों रोड आपको एक मिनिट के walking distance पर पहुंच जाते हैं सामने आप देख सकते हैं भारव रेसिडेंटी और मुंसीपाटी का water tank की यहां का काफी बड़ा लेंडमार्क है और दोनों के बीच में यह complex बना हुआ है यह बहुत अच्छी connectivity है इसका कि यह बात्सदेव स्काई हाई का जो मैं फ्लैट की बात कर रहा हूं यह इसका एंटरंस लॉबी है देखें तो बहुत भी बढ़िया स्प्रेशियस दिया हुआ है और इसका एक प्लस पॉइंट यह है कि इसमें ज्यादा तर हिंदू लोकालिटी के लोग है इसमें कि दो लिफ्ट कि और एक स्टेरकेस कि इस तरह पर आए और तूसरा स्टेरकेस असका कि इस तरफ दिया हुआ है जिमनासियम है अभी मैं आपको बैंक्विट हॉल और जिमनासियम दिखाता हूं कि इस टाइप का है यह आप क्लब हाउस में एंटर करते हैं तो सामने आपको वाश्रूम और यह मिलता है इसके बाद यह इसका बैंक्विट हॉल है बड़ा सा आपको मैं एक साइड में आके दिखाता हूं आपको गंदाजा लगा पाएंगे कि बैंक्विट हॉल कितना कर सकते हैं इतना बड़ा बैंक्विट हॉल है अब मैं जिम्नाशिय मार्ग को दिखाता हूं कि कर जिम एरिया है कि कि अधिक के साथ में जो कार पार्किंग है अब देख सकते हैं यह की वासबिर स्काइः हाक ओपन कार पार्किंग और बाइक पार्किंग का स्कूस है यह आप देख सकते हैं अपर मैं गार्डेन और किस्क दिखाता हूं आपको गार्डेन डिया दिखा रहा हूं कि क्या है इसका गार्डेन रिया रिचा वेलिड जा ऑब्लांटेशन किया हूँ है साथ ये लिफ्ट का इमर्जनसी इलिविटर का इमर्जनसी जब लाइट के लिए उसका बेकप हर एक सोसाइटी में कंपल्सरी हो गया है यह इन्होंने यहां रखा है और स्टर्लिंग का है और यह भी स्टरफ किट्स प्लेडिया है इसका तो गार्डेन और इसका पूरा ओपन गार्डेन है इसका सेकेंड घेट है वासादेव का एक जिट पॉइंट है और यह एंट्री पॉइंट में आपको लेके चलता हूँ हूं यह पूरे पार्किंग का इसलब्स पिस्टाइप का है एंट्री पॉइंट है वासदेव स्काई हाई का और यह जब एंट्री करते हैं केट से तो यह पूरा ओपन पार्किंग सामने क्लव हाउस और आगे यह कॉंप्लेक्स स्टार्ट होता है और कुछ अगर आपको डेटेल जानना चाहते हैं खरीदने के लिए या फिर डेटेल ज करिदने के लिए पूरी हेल्फ करेगी दोस्तों